सपना मोहन नगर की एक बड़ी सी सॉफ्टवेयर कंपनी में काम किया करती है। उसी कंपनी में शिवम नाम का लड़का भी काम किया करता था। सपना और शिवम एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। रोज की तरह ही रात के आठ बजे ऑफ़िस के सभी स्टाफ की छुट्टी हो जाती है तो शिवम सपना के पास जाता है और उससे बोलता है,
अरे सपना, कितना काम करोगी? जरा देखो तो आधा स्टाफ घर जा चुका है और ये मैडम है कि घर चलने का नाम ही नहीं ले रही हैं।
अरे यार, क्या बताऊँ, आज मैं तुम्हारे साथ घर नहीं जा पाऊँगी। मेरी एक फ़ाइल है जिसे कंप्लीट करके आज ही मुझे बॉस को देना है। जब तक मेरा काम नहीं पूरा हो जाता मैं घर नहीं जा पाऊँगी। और मुझे लगता है कि काम पूरा करने में मुझे आराम से ग्यारह बारह तो बज ही जाएँगे।
हम्म फिर तो मैं भी तुम्हारे साथ ही रुकूँगा।
अरे तुम मेरी चिंता मत करो, मैं कैब से घर चली जाऊँगी। पर अगर तुम अपने घर देरी से गए तो तुम्हारे पापा तुम्हारा क्या हाल करेंगे, ये तो तुम अच्छे से जानते हो।
नहीं नहीं, रात के समय कैब से जाना सही नहीं होगा।
अरे बाबा, तुम घर जाओ, मैं घर पहुँचते ही तुम्हें फ़ोन करूँगी, ओके? सपना की बात मानकर शिवम अपने घर चला जाता है और सपना को ऑफ़िस में काम करते हुए कब बारह बज जाते हैं उसे पता भी नहीं चलता है। अरे बाप रे, आज तो रात के बारह बज गए, मैं जल्दी से कैब बुक करती हूँ। सपना जैसे ही कैब बुक करती है कि कैब तुरंत ही ऑफ़िस के बाहर आ पहुँचती है। सपना कैब में बैठती है और बोलती है, क्या बात है भैया, आप तो कैब बुक करते ही आ गए। चलो अच्छा है, वैसे भी आज घर के लिए मुझे काफ़ी लेट हो गया है। कुछ देर बाद सपना कैब की खिड़की से बाहर देखती है और वो चौंकते हुए कैब ड्राइवर से बोलती है, अरे भैया, ये आप मुझे किस रास्ते से ले जा रहे हो? यहाँ तो आसपास सब सुनसान है। कैब ड्राइवर ज़ोर जोर से हंसने लगता है और सपना से बोलता है,
मैडम, आप जैसी सुंदर हसीना को मैं भला शोर शराबे के रास्ते से कैसे घर ले जा सकता हूँ? <laughs>
ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? सपना की बात सुनते ही कैब ड्राइवर एक डरावने भूत के रूप में बदल जाता है और हँसते हुए बोलता है,
<laughs> तुम सच में बहुत सुंदर हो। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
तुम एक भूत हो और मैं शादी, वो भी तुमसे कभी नहीं। सपना की बात से भूत को बहुत गुस्सा आता है और वो सपना को कैब से उतार कर उसका गला दबाकर मार डालता है। फिर अगली रात बारह बजे निधि नाम की लड़की सड़क के किनारे खड़ी किसी का इंतज़ार कर रही होती है कि तभी उसके सामने एक कैब आकर रुकती है।
अरे मैडम, आप इतनी रात में यहाँ अकेले खड़ी हैं, क्या आपको पता नहीं इस रास्ते में ऐसे अकेले खड़े रहना कितना रिस्की है? आइए मेरी कैब में बैठ जाइए, आपको जहाँ जाना है मैं छोड़ दूँगा।
नहीं, मुझे कैब की ज़रूरत नहीं है, मेरा दोस्त बस आता ही होगा।
अरे मैडम, मैंने सुना है इस रास्ते पर रात बारह बजे एक भूत घूमता है। अब सोच लीजिए, कहीं मैं यहाँ से गया और वो भूत यहाँ आ गया तो आपका क्या होगा?
निधि डर जाती है और फट से कैब में बैठ जाती है।
मैडम, आप कितनी सुंदर हो और काफ़ी पढ़ी लिखी भी मालूम होती हैं। आप शायद मोहन नगर की सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करती हो हम्म?
क्या बात है भैया, आपने तो बिल्कुल सही पहचाना।
मैं भी आप जैसी ही सुंदर पढ़ी लिखी जॉब करने वाली लड़की से ही शादी करना चाहता हूँ, जो बिल्कुल आप जैसी हो। वैसे मैडम, क्या आप मुझसे शादी करोगी?
तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, एक कैब ड्राइवर से भला कौन पढ़ी लिखी जॉब वाली लड़की शादी करना चाहेगी? और जरा शीशे में अपनी शक्ल तो देखो, आए बड़े शादी करने वाले। निधि की बात सुनते ही कैब ड्राइवर एक डरावने भूत में बदल जाता है और गुस्से से बोलता है,
कैब ड्राइवर के पास दिल नहीं होता क्या, जो तुम जैसी लड़कियाँ उनसे शादी नहीं करना चाहती?
अरे बाप रे, तो, तो, तो तुम एक भूत हो। अरे ये मैं कहाँ फंस गई, अरे कोई मुझे इस भूत से बचाओ।
<laughs> इस भूत की कैब में रात को जो भी लड़की बैठती है वो ज़िंदा नहीं बची है।
फिर ऐसा बोलकर भूत निधि को भी बड़ी ही बेरहमी से मार डालता है और उसे सड़क के किनारे फेंक कर वहाँ से चला जाता है। फिर हर रात भूत इसी तरह से सुंदर लड़कियों को अपनी कैब में बिठाता और उन्हें मारकर सड़क के किनारे फेंक देता। आए दिन शहर में इस तरह की वारदात से पूरा शहर कांप उठा था। तभी एक दिन कुछ पुलिस वाले मोहन नगर की सॉफ्टवेयर कंपनी में जाते हैं कि तभी शिवम अपने ऑफिस में पुलिस वालों को देखकर उनके पास जाता है और उनसे बोलता है।
सर, मेरी दोस्त सपना के बारे में कुछ पता चला और निधि भी कई दिनों से गायब है। वेल, सपना की तरह ही निधि का भी खून हो गया है। उसकी लाश भी हमें सड़क के किनारे पड़ी मिली। जिसने भी इन दोनों का खून किया है, मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। हमें सीसीटीवी से पता चला है कि सपना का खून किसी इंसान ने नहीं बल्कि एक भूत ने किया है, और हो न हो इसी भूत ने बाकी लड़कियों को भी मारा है, जो कि रात के समय अपनी कैब लेकर निकलता है और सुंदर लड़कियों को अपना शिकार बनाता है। अब हम पुलिस वालों को ये समझ नहीं आ रहा कि इस डरावने भूत को कैसे पकड़ें।
तभी ऑफिस में काम करने वाली मेघा वहाँ आती है और पुलिस से कहती है, सर मैंने आपकी सर मैं एक ऐसे तांत्रिक बाबा को जानती हूँ जो उस भूत को मिनटों में ठिकाने लगा देगा और भूत को तांत्रिक बाबा के पास तक पहुँचाने में मैं आपकी मदद करूँगी।
मगर कैसे?
सर मैं रात के समय सड़क पर कैब का वेट करूँगी और मैं जानती हूँ कि वो सुंदर लड़की देखकर जरूर आएगा। फिर मैं उसकी कैब में बैठकर उसे अपनी बातों में लगाकर उस भूत को तांत्रिक बाबा के पास ले आऊँगी।
मगर मेघा, इस काम में बड़ा रिस्क है। मैं पहले ही अपनी सबसे अच्छी दोस्त को खो चुका हूँ, इसीलिए मैं अब तुम्हें नहीं खोना चाहता।
शिवम सही बोल रहा है। हम लोग उस कैब वाले भूत को पकड़ने के लिए तुम्हारी जान खतरे में नहीं डाल सकते।
तभी शिवम को एक आइडिया आता है। वो पुलिस से कहता है,
सर, क्यों ना मेघा की जगह मैं लड़की बनकर लाली लिपस्टिक लगाकर रात में उस भूत की कैब का इंतज़ार करूँ? और वैसे भी सपना कहती थी, अगर मैं लड़कियों की तरह तैयार हो जाऊँ तो सारी लड़कियाँ मेरे आगे फीकी लगने लगेंगी। <laughs> बात तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो।
फिर शिवम, मेघा और पुलिस वाले मिलकर एक प्लान बनाते हैं। फिर उसी रात शिवम रात के बारह बजे लड़की की तरह तैयार होकर सड़क के किनारे भूत की कैब का इंतज़ार करता है कि तभी शिवम को एक कैब आती दिखाई देती है। शिवम हाथ देकर कैब रोकता है। शिवम कैब ड्राइवर से कहता है,
भैया, मुझे लाल चौक जाना है।
आइए ना मैडम जी, बैठिए। मैंने आज तक तुम जैसी हसीना कहीं नहीं देखी। मुझे तो बस ऐसी ही हसीना से शादी करने की चाह है। सच में तुम तो बहुत ही सुंदर हो।
सच में भैया, मैं आपको सच में बहुत सुंदर दिखती हूँ।
बस भैया कहकर तुम हमारा दिल ना तोड़ो। बस इतना बता दो कि तुम मुझसे शादी करोगी ना? कहीं तुम भी और लड़कियों की तरह मेरा दिल तो नहीं तोड़ोगी ना? अगर तुमने मना किया तो तुम्हारे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा।
ड्राइवर की बातों से शिवम को यकीन हो जाता है कि ये एक भूत है। फिर शिवम लड़की की आवाज़ निकालकर ड्राइवर को अपनी बातों में लगा लेता है और उसे तांत्रिक बाबा के मंदिर ले आता है।
तुमने मेरी इतनी तारीफ़ की है कि सच में मैं तुमसे प्यार करने लगी हूँ, इसीलिए हम आज इस मंदिर में शादी कर लेते हैं।
फिर क्या था, ड्राइवर अपनी कैब साइड में लगाकर शिवम के साथ मंदिर में आ जाता है। पर जैसे ही ड्राइवर की नज़र वहाँ खड़ी पुलिस और तांत्रिक बाबा पर पड़ती है, वो सब समझ जाता है और देखते ही देखते वो ड्राइवर एक डरावने भूत में बदल जाता है। भूत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हुए बोलता है,
मेरे साथ धोखा! मैं सिर्फ़ लड़कियों को ही मारता था और आज तुम लोगों को मैं ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा, कोई नहीं बचेगा। बाबा, इस भूत को अच्छा सबक सिखाना। तेरी आवाज़ लड़की से लड़के जैसे कैसे हो गई? ओ, तो तू भी एक लड़का है, पर अब तू तो गया काम से।
भूत कुछ कर पाता उससे पहले ही तांत्रिक बाबा भूत पर भभूत डालकर उसे बाँध देते हैं।
अब तू यहाँ से कहीं नहीं जा सकता, इसलिए अब तू सबको जरा सच सच बता दे कि तूने मासूम लड़कियों की जान क्यों ली। अगर तूने सच नहीं बताया तो मैं अपनी भभूत से तुझे भस्म कर दूँगा।
मुझे मुझे भस्म मत करो, मैं सब बताता हूँ। कुछ साल पहले मुझे एक सुंदर लड़की से प्यार हुआ, वो भी मुझे बहुत चाहती थी। और जैसे ही एक दिन उसे पता चला कि मैं कैब ड्राइवर हूँ तो उसने मुझे छोड़ दिया। पर जब मैंने उससे मिलना चाहा तो उसने अपने भाई से कहकर मेरी बहुत पिटाई लगवाई। उन्होंने मुझे इतना मारा कि मेरी साँसें ही थम गईं और वो मुझे मारकर मेरी ही कैब में मुझे बंद करके चले गए। बस फिर क्या था, भूत बनते ही सबसे पहले मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को मारा। पर जब उसे मारकर भी मुझे शांति नहीं मिली तो मैंने आधी रात में कैब से जाने वाली सुंदर लड़कियों को अपना शिकार बनाया और उन्हें मारकर मुझे जो शांति मिलती है ना, मैं क्या ही बताऊं तुझे तांत्रिक।
मेरी सपना की क्या गलती थी जो तूने उसे भी मार डाला? मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
<laughs> अरे मैं तो पहले से ही मरा हुआ हूँ और अब तुम सबकी बारी है मरने की। तुम्हारे साथ जो हुआ वो बहुत ही गलत हुआ, पर जो तुम अब कर रहे हो वो उससे भी ज्यादा गलत है। इसीलिए आज के बाद तुम किसी लड़की को नहीं मारोगे।
तांत्रिक बाबा अपने थैले से भभूत निकालते हैं और मंत्र पढ़ते हुए वो भभूत भूत के ऊपर डाल देते हैं। भभूत भूत के शरीर पर पड़ते ही वो भस्म हो जाता है। फिर भूत के भस्म होते ही सभी को राहत मिलती है। पुलिस शिवम व तांत्रिक बाबा का धन्यवाद करती है और फिर सभी खुशी खुशी वहां से चले जाते हैं। होशियारपुर नामक एक गांव में जगिया अपनी मां पूनम के साथ रहता था। जगिया बहुत पूजा पाठ करता था। पूजा पाठ के साथ साथ जगिया का एक खेत था, उसमें वो ताजी ताजी सब्जियां उगाता और उन्हीं का सेवन करता। बाकी बची हुई सब्जियों को वो गांव वासियों को बेचता और उसी से घर का गुजारा करता। जगिया की मां पूनम की उम्र हो गई थी। बुढ़ापे की वजह से पूनम को हाई ब्लड प्रेशर रहता था। साथ ही साथ पूनम को दिल की बीमारी भी हो गई थी। एक दिन पूनम की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। पूनम बिल्कुल बिस्तर से उठ भी नहीं पाती, जैसे कि उसका अंतिम समय चल रहा हो। बेटा, मुझे लगता है अब मेरा इस दुनिया से जाने का समय आ गया है।
नहीं माँ, आप ऐसे मत बोलो। मैं गांव से दूर शहर के बढ़िया हॉस्पिटल में आपका इलाज करवाऊंगा।
नहीं बेटा, मुझे यहीं अपने गांव में रहना है और मैं चाहती हूँ मेरी जिंदगी का जितना भी समय बचा है मैं अपने घर में रहूं।
माँ, आपको कुछ नहीं होगा, आप एक बार मेरे कहने पर हॉस्पिटल तो चलो। शहर वाले हॉस्पिटल में बहुत पढ़े लिखे डॉक्टर हैं, ये आपकी बीमारी का इलाज ज़रूर करेंगे और बहुत अच्छा करेंगे।
पूनम अपनी जिद पर अड़ जाती है और हॉस्पिटल जाने के लिए साफ़ इनकार कर देती है। बेटा, बस मैं ये चाहती हूँ कि मेरे मरने के बाद तुम पूजा पाठ में और ज़्यादा ध्यान लगाओ। तुम मुझे गाँव के शमशान घाट में जलाओगे ना? जो शमशान घाट के सामने मंदिर है ना, मैं चाहती हूँ तुम उस मंदिर में पुजारी बनकर गाँव वासियों की सेवा करो और भगवान की सेवा करो। मैं सामने से तुम्हें देख पाऊँगी।
ठीक है माँ।
जगिया अपनी माँ की बात मान लेता है।
आप मुझे छोड़कर क्यों चली गई?
एक दिन जगिया को अपनी माँ पूनम की बहुत याद आती है। वो शमशान घाट पर जाकर बहुत जोरों से रोने लगता है।
माँ, आप मुझे छोड़कर क्यों चली गई? मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। जब से आप मेरे पास से दूर चली गई हो, तब से मुझे यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता। मन करता है मैं मर जाऊँ। मैं भी मैं भी आपके पास आना चाहता हूँ, माँ।
जगिया की ये बात सुनकर जगिया की माँ पूनम उसके आगे प्रकट हो जाती है।
माँ, आप मुझे छोड़कर कहाँ चली गई? मैं आपके बिना यहाँ नहीं रह पा रहा। मेरा यहाँ जीना मुश्किल है। मैं दिन रात आपको याद करता हूँ। जब से आपका देहांत हुआ है, ऐसा एक भी दिन नहीं हुआ कि मैं आपसे मिलने शमशान घाट ना आया हूँ। और एक आप है कि आप मुझसे कभी मिलती ही नहीं।
हाँ मेरा बेटा, मुझे सब पता है, पर मैं तुम्हारे आगे नहीं आना चाहती थी, क्योंकि अगर मैं तुम्हारे आगे आती तो तुम्हारा मन और दुखी होगा।
माँ, मुझे आप अपने पास बुला लो, मैं आपसे दूर नहीं रह सकता।
अरे ये किस तरह की बात कर रहे हो बेटा? मैं चाहती हूँ तुम अब मंदिर छोड़कर अपनी शादी करो और अपने परिवार के साथ अपना आगे का जीवन व्यतीत करो। जब तुम्हारे बीवी बच्चे हो जाएँगे तब तुम्हें मेरी याद नहीं आएगी।
नहीं माँ, मुझे कोई शादी नहीं करनी, मुझे बस अपने पास बुला लो।
तुम चुप करो और अपनी शादी के बारे में सोचो। गाँव की किसी अच्छी लड़की से अपना विवाह करो। पूनम जगिया को अपनी कसम देती है और उसे शादी करने को बोलती है। बस बेटा ये याद रखना, जब भी तुम मुझे याद करोगे मैं तुम्हारे आगे प्रकट हो जाऊँगी। जब भी तुम्हें मेरी ज़रूरत होगी मैं शमशान घाट वाले मित्रों के साथ मिलकर तुम्हारी मदद करूँगी।
जगिया अपनी माँ से बात कर रहा होता है, तभी एक गांववासी गोलू उसको शमशान घाट में अकेले बात करते हुए देख लेता है।
अरे ये जगिया शमशान घाट में अकेले इस समय किससे अकेले अकेले बात कर रहा है? मुझे तो अब भैया डर लग रहा है। ये जगिया कहीं हम सब गांव वासियों के लिए कोई जाल तो नहीं बना रहा? मुझे तो लग रहा है इसने मंदिर में रहकर कोई भक्ति नहीं की, बल्कि इसने जादू टोटका सीखा है। पर ये शमशान घाट में अकेले आत्माओं से बात करता है। हम्म, उन्हें अपने मन की सारी बात बताता है और उनसे काम करवाता।
गोलू गांव जाकर सब गांववासियों को जगिया की बात बता देता है।
अरे गोलू, तुम ये कैसी बात कर रहे हो? अगर ऐसा कुछ है तो फिर हमें जल्द से जल्द उस जगिया का कुछ करना पड़ेगा।
जी मुखिया जी, हम सबकी जान खतरे में है। जगिया शमशान घाट में जाकर अकेले आत्माओं से बात करता है। इसने बहुत भयंकर जादू सीख लिया है। मुझे तो लगता है ये एक एक करके सब गांव वासियों को अपने वश में कर लेगा। हम्म,
तुम ही बताओ, अब हम इस जगिया का करें तो करें क्या? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा।
मेरे पास एक आइडिया है।
क्या? जरा हमें भी बताओ, इस जगिया के साथ क्या करना चाहिए?
मुखिया जी, आप कल जगिया को अपने घर पर आने के लिए आमंत्रित कर लीजिए। जगिया भोजन के लिए आपके घर आएगा। हम सब उसे यहीं पकड़ लेंगे और उसे जान से मार देंगे। इसी में हम सबकी भलाई है।
अरे गोलू, तुमने क्या मस्त आइडिया दिया है। हमें अब यही करना पड़ेगा और जगिया को बहाने से यहाँ बुलाना पड़ेगा।
जी मुखिया जी, जगिया आपको गांव के मुखिया होने के नाते मना भी नहीं करेगा। <laughs>
अगली सुबह गांव का मुखिया शमशान घाट के सामने वाले मंदिर में जगिया को भोजन करने के लिए आमंत्रित करने के लिए जाता है, पर वो देखता है कि मंदिर में कोई नहीं है।
अरे ये जगिया किधर गया? हम सब ने कल मिलकर इतनी मुश्किल से प्लान बनाया है इस जगिया का खात्मा करने का, और ये जगिया है ही नहीं इधर। ऐसे तो हमारा प्लान चौपट हो जाएगा। अब मैं क्या करूं?
तभी गांव के मुखिया को दिमाग में आता है कि कहीं जगिया शमशान घाट में जादू टोटका तो नहीं कर रहा। वो कुछ कदम आगे बढ़कर शमशान घाट की तरफ जाता है और वो जगिया को उधर ही पाता है।
हम्म, गोलू बिल्कुल ठीक ही कह रहा था। हमें अब जल्द से जल्द इसका कुछ करना ही पड़ेगा।
मुखिया जी प्रणाम। जी बताइए, आप यहाँ कैसे?
अरे जगिया, मैं तो तुम्हें देखते देखते ही यहाँ तक आ गया।
मैं मंदिर गया था, मैंने वहां देखा कि तुम उधर नहीं हो। फिर किसी गांव वासी ने मुझे बताया तुम इधर हो, तो मैं इधर आ गया। बस मुखिया जी, मैं क्या बताऊं, जब से माँ का देहांत हुआ है मेरा मन नहीं लगता। मैं अक्सर यहाँ आ जाया करता हूँ, ये सोच करके कि मेरी माँ यहीं कहीं है, मेरे पास। तुम परेशान मत हो जगिया, हमारे घर आज रात में भोजन है और मैं यहाँ तुम्हें भोजन के लिए आमंत्रित करने ही आया हूँ। तुम आज रात सात बजे हमारे घर खाने पर जरूर आना। हम्म। जी मुखिया जी, मैं जरूर आऊंगा।
जगिया मुखिया के बताए अनुसार उसके घर खाने पर पहुंच जाता है। जगिया वहां देखता है कि उधर सारे गांववासी एकदम से जगिया को पकड़ लेते हैं।
अरे अरे अरे, ये ये तुम सब मेरे साथ क्या कर रहे हो? मुखिया जी, आपने तो मुझे खाने पर आमंत्रित किया था, फिर आप ये मुझसे दुर्व्यवहार क्यों कर रहे हो?
<laughs> जगिया, तुझे तो हम बताते हैं, तू शमशान घाट में रोज बैठता है और सारी आत्माओं को बुलाकर गांव का खात्मा करना चाहता है। हम्म?
अरे ये तुम्हें किसने कहा? ऐसा तो कुछ नहीं है, मैंने तो कभी भी गांव का बुरा नहीं चाहा।
गांववासी पकड़कर जगिया को मारने लग जाते हैं और उसे जलाने लगते हैं।
अरे अरे मुझे माफ कर दो, मैंने मैंने किसी का कुछ नुकसान नहीं किया।
गांववासी जगिया को जला ही रहे होते हैं कि तभी जगिया बहुत जोरों से रोने लगता है और अपनी माँ को याद करने लगता है। जगिया की माँ शमशान घाट की सारी आत्माओं को लेकर मुखिया के घर पहुंच जाती है। गांववासी सब भूत प्रेतों को देखकर बहुत डर जाते हैं। <laughs> तुम्हें क्या लगा था मुखिया, तुम मेरे बेटे को इतनी आसानी से जिंदा मार दोगे? मेरे बेटे पर मेरा साया है, तुम चाहकर भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तभी पूनम जगिया को उन गांववासियों से बचा तो लेती है और सब गांववासियों को श्राप दे देती है कि इस गांव में आज के बाद कोई भोजन का निमंत्रण नहीं होगा। अगर किसी भी गांववासी ने भोजन पर किसी को भी आमंत्रित किया तो वो मर जाएगा और उनकी आत्माओं की टोली में शामिल हो जाएगा और वो सारा खाना उनके पास आ जाएगा। कोई गांववासी उस खाने को नहीं खा सकता। तब से ही कोई भी होशियारपुर गांव में भोजन पर किसी को चाहकर आमंत्रित नहीं कर सकता। जिस भी किसी ने किया है वो तुरंत ही मर गया है और आत्माओं की टोली में शामिल हो गया।